Hello friends and welcome back to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आपके इंग्लिश के क्वेश्चंस की। जी हाँ दोस्तों, अगर आप में से अब तक कोई ऐसा है जिसने नर्सिंग एप्टीट्यूड के लेक्चर्स नहीं देखे हैं या फिर क्वेश्चंस वाली वीडियो नहीं देखी है तो जाइए चैनल पे पूरी प्लेलिस्ट पड़ी है, जा करके उनको ज़रूर देखिए। ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस आपके डायरेक्ट वहाँ से आने वाले हैं, तो प्लीज़ उनको स्किप मत करना। आज हम डिस्कस करेंगे आइटम्स एंड फ्रेजेस को। आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि दीदी इंग्लिश की प्रैक्टिस करा दो, इंग्लिश में क्या सिलेबस है, कैसे क्वेश्चंस आएंगे। तो मैंने सोचा क्यों ना आपको कुछ क्वेश्चंस की मैं प्रैक्टिस करा दूं। ये जो क्वेश्चंस हैं ये मैंने अदर स्टेट जहाँ पे नर्सिंग के एग्ज़ाम में इंग्लिश के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं वहाँ के पी वाई क्यूज यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में से लिए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है और ईजी है, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, कहीं स्किप मत करना। आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो हमारा फर्स्ट है आइटम्स एंड फ्रेजेस। तो इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है he has the gift of gab. इसका आपका तीन ऑप्शंस आपको दिए हैं। He is gifted, उसको वो गिफ्टेड है, या he is a chatter box, वो चैटर बॉक्स है एक बहुत बोलने वाला, या he is a good conversationalist, यानी कि वो एक अच्छा कन्वर्सेशनलिस्ट है, मतलब बातचीत स्टार्ट करने वाला, एक अच्छी कन्वर्सेशन को बिल्ड करने वाला है। तो गिफ्ट ऑफ गैब का मतलब वही होता है कि एक अच्छी कन्वर्सेशन को बिल्डअप करने वाला। तो इसका हमारा जो करेक्ट आंसर है वो आंसर है C, he is a good conversationalist. तो आपको आइटम्स आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके पेपर में आइटम्स से क्वेश्चंस आएंगे और ऐसे ही ईजी ईजी आइटम्स आपसे पूछे जाएंगे। तो आपको ऑप्शंस दे दिए जाएंगे, उनमें से आपको करेक्ट ऑप्शन को मार्क करना होगा। अब देखते हैं second question. Parental property has become a bone of contention between the siblings. जो हमारी पेरेंट्स की प्रॉपर्टी होती है वो एक बोन ऑफ कंटेंशन बन गई है सिबलिंग्स के बीच में। तो इसमें हमें थ्री ऑप्शंस दे रखे हैं। फर्स्ट है यूनिफाइंग फैक्टर, उनको एक करने वाला फैक्टर। सेकंड है कॉज ऑफ क्वेरल, लड़ाई झगड़े का फैक्टर बन गई है, या कॉज ऑफ राइवलरी यानी कि दुश्मनी का फैक्टर बन गई है। तो जो पेरेंटल प्रॉपर्टी होती है वैसे भी हम देखते हैं तो वो झगड़े का ही फैक्टर बन जाती है कि हाँ किसको कितनी उसको इतनी प्रॉपर्टी ज़्यादा चली गई है, उसको इतनी कम गई। तो इसका जो हमारा करेक्ट आंसर होगा इस आइटम का वो है B option, cause of quarrel, यानी कि झड़ाई लड़ाई झगड़े का फैक्टर बन गई है। तो इसका बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। अब बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। Once in a blue moon we meet each other. एक बार नीले चांद की रात में हम दोनों एक दूसरे से मिले थे। तो इसमें आपको तीन ऑप्शंस दे रखे हैं। फ्रीक्वेंटली, जल्दी जल्दी, समटाइम्स, कभी कभार, सी वेरी सेल्डम इंडीड, मतलब बहुत कम। तो नीले चांद की रात का मतलब ये कि बहुत कम, मतलब रेयरली, इसको आप कह सकते हो रेयरली। तो इसका जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है वेरी सेल्डम इंडीड, यानी कि आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट है।
अब है fourth, he has been jobless for several months and it is his wife who keeps the pot boiling. वो बहुत सारे मतलब काफ़ी महीनों तक जॉबलेस रहा, बेरोज़गार रहा, ये उसकी वाइफ ही थी जिसने पॉट को बॉइलिंग रखा, कीप्स पॉट बॉइलिंग। तो इसका मतलब क्या है? कीप्स द फायर बर्निंग, उसने आग जला के रखी। सेकेंड ऑप्शन है अवॉइड स्टारवेशन, उसने भूख से बचाया, भूखमरी से बचाया। थर्ड ऑप्शन है कीप्स फायरिंग, जलते हुए छोड़ दिया। फोर्थ ऑप्शन है गेट्स एंग्री, गुस्सा हो गई। तो इसके यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो जॉबलेस रहा और उसकी वाइफ ने पॉट को बॉयल रखा, मतलब ये कि उसकी वाइफ ही थी जिसकी वजह से वो भूखे नहीं मरे। तो अवॉइड स्टारवेशन, तो इसका करेक्ट आंसर है आपका, आपका second option, avoid starvation. Fifth आता है in the end he had to eat the humble pie, मतलब लास्ट में उसको क्या करना पड़ा, अपनी गलती को मानना पड़ा, ये इसका मीनिंग है। तो आपको चार तीन ऑप्शन दे रखे हैं, सॉरी। फर्स्ट है अपोलोजाइज हम्बली, सेकंड है डिफेंड हिमसेल्फ विगरसली, अपने आप को बचाया उसने vigorously, adopt an aggressive attitude, एक एग्रेसिव एटीट्यूड को अडॉप्ट कर लिया। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है आपका वो है अपोलोजाइज हम्बली, उसने क्या करा, शांति से माफ़ी मांग ली, लास्ट में अपनी गलती को एक्सेप्ट कर लिया, ये इस आइटम का मीनिंग है। तो आपका इसमें करेक्ट ऑप्शन जो है फर्स्ट ऑप्शन है। अब बात करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की। To be a good orator you don't have to play to the galleries. अगर आप अच्छे वक्ता हैं, ओरेटर मतलब होता है वक्ता, अगर आप अच्छे वक्ता हैं तो आपको गैलरी मतलब लोगों को इम्प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसमें फर्स्ट आपका ऑप्शन है make a fool of yourself, अपना मजाक बनवाना। सेकेंड है ऑफेंड द ऑडियंस, ऑडियंस को ऑफेंड करना। फोर्थ थर्ड ऑप्शन है appeal to the lower taste, appeal करना लोअर टेस्ट को। फोर्थ ऑप्शन है अपीयर सिलेक्ट ऑडियंस, अपीयर करना सिलेक्ट ऑडियंस को। तो इसमें अगर आप अच्छे वक्ता हैं तो आपको गैलरीज को प्ले करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर है जिससे मैच करता है वो है थर्ड आपका, appeal to the lower taste. अब बात करते हैं सेवन क्वेश्चन की। The officer took him to task, officer ने उसको टास्क पे ले गए। इसका आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है रिब्यूक्ड हिम, सेकेंड ऑप्शन है reprimanded him severely, third option है डिसमिस कर दिया उसको, फोर्थ है कि प्रमोट कर दिया। इसका जो करेक्ट आंसर है आपका वो है रिब्यूक्ड हिम। तो आपके देख सकते हैं आपको चार चार ऑप्शंस, कहीं पे तीन ऑप्शंस ऐसे करके मिलेंगे और आपको उसमें से करेक्ट आंसर को चूज़ करना होगा। तो ये थे आपके आइटम्स एंड फ्रेजेस कि आप, मैंने आपको एक आइडिया दिया है कि कैसे करके क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो आइटम्स एंड फ्रेजेस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके जितने क्वेश्चंस आपको मिले प्लीज़ इनको प्रैक्टिस ज़रूर करना, बिल्कुल मत छोड़ना, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका। अब बात करते हैं हम choose one which is nearest to the nearest in meaning to the given word. हमें एक शब्द दे रखा है, ये चार ऑप्शंस दे रखे हैं, तो इनमें से हमें ये देखना है कि इस वर्ड की मीनिंग इन चार में से कौन सा ज़्यादा सिमिलर, तो कौन सा ज़्यादा करीब है जिसकी मीनिंग मैच करती है।
तो आप इनको सिनोनिम्स भी कह सकते हैं। तो फर्स्ट है हमारा इसमें ग्लिब। तो इसमें आपके चार ऑप्शंस दे रखे हैं आपको, टफ, टफ होना, सेकंड है रफ, थर्ड है स्मूथ, फोर्थ है र्यूड। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर है स्मूथ। ग्लिब का मतलब होता है फिसलनेदार और स्मूथ का मतलब भी वही होता है। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे। सेकंड है एडिफाई। एडिफाई में से चार ऑप्शन दे रखे हैं आपको। फर्स्ट है कंज्यूम, सेकंड है सेटिस्फाई होना, संतुष्टि, थर्ड है इंस्ट्रक्ट करना, फोर्थ है अम्यूज करना। तो एडिफाई का मतलब ये होता है किसी को इंस्ट्रक्ट करना, तो यहाँ पे आपका इंस्ट्रक्ट से ये मैच कर रहा है। अब आपका जो टेंथ क्वेश्चन है वो है लोकेशियस। लोकेशियस में आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं आपको। पहला है ब्रिलियंट, सेकंड है नॉलेजेबल, थर्ड है टॉकेटिव, फोर्थ है नैरेटिव। तो लोकेशियस का आप अगर मीनिंग देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, टॉकेटिव, यानी कि बहुत बोलने वाला, बातचीत करने वाला। तो इसमें आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट है। फिर आता है पैरामाउंट। पैरामाउंट में आपके चार ऑप्शंस दे रखे हैं। फर्स्ट है प्रेस्टीजियस, सेकंड है वैल्यूएबल, थर्ड है सुप्रीम, फोर्थ है अर्जेंट। तो पैरामाउंट का मतलब ये होता है कि कीमती होना, इंपॉर्टेंट होना। तो इसमें आपका ऐसा कौन सा वर्ड लग रहा है कि आपको जो मैच कर रहा है, तो आप देख सकते हैं कि वैल्यूएबल वर्ड जो है वो आपका मैच कर रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका सेकेंड ऑप्शन, यानी कि वैल्यूएबल। अब है हमारा ऑस्टेंटेशियस। इसमें आपके चार ऑप्शंस हैं, नॉइजी, सेकेंड है टॉकेटिव, फोर्थ है शोवी एंड सॉरी थर्ड है शोवी एंड फोर्थ है वेल्दी। तो ऑस्टेंटेशियस मतलब भी ऐसा होता है कि अपने आप को मतलब दिखाना, शो करना। और यहाँ पे आपको जो थर्ड ऑप्शन है वो भी है शोवी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है हमारा थर्ड ऑप्शन शोवी। अब है आपका कैंडिड। कैंडिड में आपके चार ऑप्शंस दे रखे हैं आपको। पहला है फ्री, सेकंड है जेली, फोर्थ थर्ड है फ्रैंक और फोर्थ है फ्रेंडली। तो कैंडिड का मतलब होता है कि अपनी बात को स्पष्ट रूप से अच्छे से रख देना, स्पष्ट रूप से बोल देना। तो आपका जो थर्ड ऑप्शन है फ्रैंक, वो भी आपका इससे मैच करता है, यानी कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका थर्ड ऑप्शन है फ्रैंक। दोस्तों ये कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने आपको प्रैक्टिस कराए, जिनके वर्ड्स मैच कर रहे थे आपके क्वेश्चन वाले वर्ड्स से, और कुछ आपको मैंने आइटम्स एंड फ्रेजेस की प्रैक्टिस कराई। तो आई होप कि आपको ये पसंद आए होंगे। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ इसको लाइक कर दो और शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ भी। और हाँ, इस चैनल पे नए हो तो उसको सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि दो पार्ट्स छोटे छोटे मैं और बनाऊंगी ऐसे टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के, और उसमें आपको मैं पूरा इंग्लिश का सिलेबस कवर करा दूंगी। तो चैनल पे बने रहिए। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि फ्यूचर में आने वाला कोई भी अपडेट हो तो मैं आपको तुरंत दे दूँ। Thanks and have a nice day.